हेलो दोस्तों तो चलिए इस लेक्चर में बात करते हैं हम लोग उत्तरप्रदेश PCS प्यारमित परिक्षा 2017 का सामा नध्यन पेपर सॉल्व करते हैं और इस अच्छे से देखते हैं हम लोगों ने 2012 से 2016 तक का पिछले लेक्चरों में देख लिया यह 17 अंगले लेक्चरों में 2018 की बात करें हैं तो पहला कुष्चन है हमारो रिखबेद के कई परिछेदों में प्युक्त अगन्या सब्द संदर्भित है तो यह है C option से यह है गाय के लिए रिगवेद के कई परिशेदों में प्रिवक्त अगन्या सब्द गाय के लिए प्युक्त हुआ है, गाय सबसे में पूर्पसू थी इस समय, गाय मुद्रा की भाथ ही प्युक्त होती थी, अल्थात के विक्क्य का प्रमुक साधन थी, गाय दक्छना में दी जाती थी, गाय अथ्वाधार में थी, रिगवेद में यत्तत अथित गोवद की भी किया जाता था, कलांता में वो अपनी उपयोगीता के कारण अवद्ध या अघन्या कहलाने लगी, रिगवेद में गवेश्टी गायों की गवेशना, गवेशन, गत्तिम, गम, आदिस अभी सब्द देते, दूसरा हमारा कुष्चन है, दूसरा है नेमलिकित में से किस सहल कृत गुफा में गया हा रहे, सिरों के बौद्धी सत्त का अंकर किया गया, तो यह है, सी ओप्शन है, कानेरी, कानेरी गुफा है मुंबई सहर के पश्चन में बसे बौरी वली क्योत्तर मिश्ते थे यहां यहां एक ही पहाड को तरास कर एच सो नो गुफाओं का निर्माण किया गया, यहां पर बहुत की कई अलग-लग मूर्तियां इसी गुफा में, गयारे सिरों वाली बहुत दी सत्त की पित्मा प्राप्त हुई है, तीसरा है, निमलिकित कत्नों पर विचार कीजिए, प फिरम्बीक चैत्त घ्रह और उर बिहार चटानों को काटकर बनाए गये, दूसरा है, पूर्वी दक्कन के अलग-ओर ऐ और बिहार-शाधनता चटानों को काटकर बनाए गगे, तो इसमें c-options निर्मा तकन सही है, यहां है, यह दोनों सही है, पष्टमी गोधाबरी जिले गॉंटु फ्ली में फियारंवे चेत ग्रे और बिहार चट्टनों को काट कर बनाएगे जब की पूर्बी दक्कन के चेत विहार रभाणता चट्टानों को तराज कर बनाएगे चौधरा कुष्चन है मारव सुची एक सुची दोस्ते हमलित करना है इसमें तीर्त करना है और इतमें पितीमाल चट पितीमाल अच्छड है ठीर है मैं इसमें यह आप्षन सेखेंगे दोस्तों अब इस देख लिए दे आदी नात रहा है जो ए व्रसव ऐं मल्ली नात यह जलकलस फार्ष नाथ एस इसकी व्याख्या देख लेते हैं हम लोग आदीनात वेसव हैं मली नात जलकलस पार्षनात सरफ संभव नात अस पांचबा कुछच्चन है हमारा बरावर पहाड़ी की गुफाओं के बिसमें निमल कितमसे कौन एक सही नहीं है तो D ऑप्शन है यह अभी लेक इसापूर भी छटी सता अपदीके जी गलत है इह उप्चön सहिए बरावर पहाड़ी पर कुल चार गुफाएं हैं P पुक्षण सहिए तीन गुफाओं की दीवार पर असोख के अभिलेक हैं है सहीए ये ये भी सहीए अभिलेक इन गुफाओं को आजीबकों को समल्टित होने का उलेक करते हैं सबसे पुरानी गुफाएं भारत में चट्टानों को काट कर बनाई गई इन सबसे पुरानी गुफाएं जिन में से ज्यादातर का सम्मद मौल काल 322 से 185 इसापूर से और कुछ असोग के सलालेखों को देखा जा सकता है यह गुफाएं बिहार राज के जहानावाद जिले मे गया से 24 किलोमीटर की दूरी पस्ते थे यह गुफाएं बरावर चार गुफाएं और नागार जुनी तीन गुफाएं की जुडबा पहाडियों में स्ते थे एक दसमलब 6 किलोमीटर दूर इस ते नागार जुनी पहाडी की गुफाओं को नागार जुनी गुफाएं कहा ज गंधार कला यह कुसाड से संस्भनदी थे हैं, जूनागड सला लेग रुद्ध दामन फष्ट्र, मिलिंद पनो यह हैं, मिनेंडर और फिर अपने तक्छला लेख पतिक दूसरा इसकी ब्याख्या देख लेते हैं गंधार कलाया जो कुसान से संबंदत है जूंगनागड़ा है रुद्धामन से मिलिंद पने होगा है ये मिनेंडर और तक्छला है पतिक अब बात करते हैं साथवा कुष्चन छटी स महाजनपत की इस्तित्था तो ये था राजिस्थान में ये इसापूर छटी सतापदी में 16 वड़े राजजी थे जिनें महाजनपत कहा जाता था बहुत गेंत अगुंतर निकाय में 16 महाजनपतों की सूची मिलती है ये महाजनपत इस पिकार है कुरू, पंचाल, सूर्षे हैं बद्ध, कोसल, मल्द, कासी, अंग, मगत, बृज, चेंदी, मत्स, अस्वत, अवंती, गंधार, कंबोज, इन महाजनपतों में सिल्ग मत्स, महाजनपत की राधतनी बिराट नगर की मत्स महाजर्पद राजिस्थान राज में अवस्तित था आठवा कुश्चन है जौनपूर राजी का अंतिम सासक कौन था तो भी अप्सन सही है हुसेन साय जौनपूर सहर की स्थापना अतुलतान फिरोज साह तुगलग ने अपने बड़े भाई जौनस साय मुहम्मद तुगलग की स्मिर्टी में कराई सरकी वंस की स्थापना फ़ाजा जहां ने 1394 इसमी में की थी फ़ाजा जहां को मलिक उस सरक की उपादी पिदान की गई थी सरकी वंस का अंतिम सासक हुसेन सायट कर सरकी था जैसे पराजित कर अठारा 1485 में सुल्तान पहलो लोदी ने सरकी सम्राज को दिल्ली सल्टरह में मिला लिया अपना नौबा कुश्यर है तेरा सो तीन में काक्तिय सासकों की सेना ने निम्नमे से किस की सेना को बारंगल में परास्त किया था तो यह है अलाँदीन क्लिझ थे सि ओप्सन सही 233 में अलाँदीन की सेना ने बारंगल पर आकमण कर उस समय वह घ्यंबा कांकिये की सेना ने बारंगल में अलाँदीन की सेना में को परास्त किया था तो इ Milwaukee किसे न काल में दक्कन में निम्न पद्धितियों में से कौन सा भूराजस वसूली का पिछलित आधार था तो यह हल की संख्या से बीवाफ्टिती का पार आधार था अधार पर जब भूराजस कि व्यवश्तित पृष्टिति यह करते था तो प्रांसिस्ट्राम को फ्रांसिस्ट्र फ्रांसिस्ट्री तथी जहांगीर के साफनकाल में भारत का भारत की यात्रा करने वाला याक्तिरी फ्रांसीस को फल्रेट था यह एक डश फेक्टरी की कमास्ता था तता आगरा में डश टक्साल का अध्यक्ष था उसने जहांगीर के शासन पर एक उस तक भी लिखी जिसका नाम जहांगीर का भारत निकोलो मनुक्की नेदारा सिको साहलम राज जैसींग के सा साथकार किया वह इटली से आया था थ्रक्वैस बर्नियर फ्रांसीसी याक्तिरी था जो पेसे से चिकतिस्प था यह साहां जहां के दर्बार में से सम्मिन दित था दारा सिकोर औरंग जेप के वीच होने वाले उत्तरा दिकारी की लड़ाई का साब्ची था पुर्दगाल याक्तिरी फादर एवनी मांसरेट फादर एक्वाविय के साथ 1580 मुगल समराथ अकबर के दर्बार में आया था उसना अकबर के चरित एवं बेक्तित के विसाथ बर्डन किया और फादर मांसरेट को साय जहां मुराग का सिक्छक निवत किया था अब बात करते हैं बारवा कुश्चन यह में लिकत में इसके कौन सही समलेत नहीं है तो इसमें डी आप्सें से कार्ल लाड कार्वालिस तितिये आंगल माराथा युद्दे से संबंद नहीं है इसे उप्सें सही है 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 कि अप्सें सही है हेक्टर मुन्रो बक्सर का युद्ध लौड हैस्टिंग आंगल नैपाल युद्द लॉर वेलेजरी व्यात्यृत आंगल मैसुर युद्द दरे ओप्सें Гलत यह वाकी तीन सही है इसकी ब्यक्ट्ट्ट देख लिए तितिये आ लड़ा गया था ना कि लॉर्ड करणवालिस के समय सेस्विकल्प संबले थे मतलब तीनों जैसे हैं एक गलत है तो यह थे थे थॉमस बेलिंग्टन मैं काले गलत है और में कोई नहीं है न इस इंडिया कंपणी के बारे में यह एक टिपड़ी की थी की कंपणी एक आसंगत है परक्त हुए है उस ब्युस्ता का भाग है जहां सब कुछ आसंगत है पिसन ने करत विकल्प में टीवी मैकाले के स्थान पर जीवी मैकाले दिया गया है इसलिए एक द्वारे एक पिसन मूल ल्यांकर्ण से बाहर खर दिया गया था ठीए था थॉमस बेलिंग्टन थी प्षाण सुरत भरोज आगरा ओचीन अहमदाबाद पटना रचों ने भारत के पूरभी तटके और गंगा घाटी के निचले पिदेशों में भी अपनी कोछ व्यापारी कंपनिया स्थाबित की उन्होंने सूरत भरोज के अहमदाबाद कोचीन मचली पटना चीन सूरा पर विचार कीजिए तो उनके नीचे देए कुट से सही उत्तर चैन कीजिए तो ए ओप्षन है हमारा कथन वेटिस काल में सामनत भारत का व्यापाल संतुलें अनुकूलित था और ओप्षन प्रेकारण धन की निकासी का सवरूपती आप इती फलित नर्यात था तो ए ओप् पर विस काल में अंग्रेजियों ने एक रडड़ नीथी बना भारत का आर्तिक सोसंड इन। ना करके अपनी आर्तिक नेथियों पर जबस्ति ला दी यूर्ने इनका मुक उध्यू और इन्ग्रेजजों का हैतरा इस सोसंड की नीती ने भारत की आर्थिक विवस्ता को पंगू बना दिया जॉन सूलियस ने भारत में बेटेस आर्थिक नीती हो इसके पिवाहों को दरसाते हुए लिखाया कि हमारी पेडाली एक ऐसे स्पंज के रूम में काम करती है जो गंगा के किनारे से पिते एक अच्छी वस्तू लेती हो और टेंप्स के किनारे पर निचोड देती हो वहीं धनकी निकासी निर्यात के रूम में किसी पिकार का फिती फलन नहीं हुए यह थे जॉन लूबी सुली वस ठीक है अब है सोलवा निम लिकेते योगमों को सभी सुन लेत नहीं है नहीं वैसे तो बिद्रों हैं यह बार्स हैं कि इनकी ब्याख्या देख लेते हैं लोग डाले कि इसमें जो अपसन है वो सब्सक्राइब कोई सभी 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 है कोई सब्सक्राइब कर दिया दूसरी और तीर थे थानों की यत्रा पर लागे बीती बंदों से सन्यासी को इतना छुप दित कर दिया की विद्रों पर उतराए वाकिंग चंद चटरजी चटो पर द्याय उपन्यास आनंद मठ में सन्यासी विद्रों का उल्ले मिलता है कोल बिद्रों की बात करें तो यह हुए 1831 से 1832 राची हजारी वाग सिंग भूमी पला मव और मान भूमी के बश्चमी चेत में पहला इस बिद्रों का करण था कि आदवाशियों की भूमी को उनके मुखिया मुन्नों से चीन कर मुसलमानों दतन सिक किसानों को दे दीना सत्राओ कुष्चन देख लेते हैं दो निर्मन में से किस समाज सुधायक ने 1826 के जूरी अधिनियम का गोर ब्रोथ किया था तो यह थे राजाराम मोहन ने किया था सोला वर्ष की एजमें इनकी अस्था मूर्थी पूजा में नहीं रही और इनोंने फाल्सी में तो है फत उल्ड मुआद हिद्दीन नाम पुस्तक लिखी जिसमें मूर्थी पूजा का खंड़न और एक इस सुर्वाद की पिसंसा की 1815 में उन्होंने आत्मिय सभा की स्थापना की उनका उद्देश हिंदू समाज की गुराहियं दूर करने इस्षाइत की प्रभाव को रोखना एवं सब धर्मों में आपसी एकता इस्थापित करना थो अठारवा कोश्चन हमारा निमलिकत में से किस बर्ष बंगाल के मेदनापूर जेले में जाती है सरकार की स्थापना हुई तो डी ओप्शन उननीच सो ब्यालिस तो बहाराच छोड़ों अन्दूलें उननीच सो ब्यालिस के अंद तक करीब साथ हजा लोग जेल में बंद हो हुए मरने बालों में अनेक बच्चे वो विर्द महलाएं भी थी प्रदशन में भाग लेने पर पश्चे मंगाल राज के मीदनापूर जिले में 13 साल की मातंग नी गिनी हजीरा को गोवपूर असम में 13 साल की कनक लता पर हुआ को पठना बियार में साथ तरोन और अन शेक्नों गूलियक मारकर मौत के घाट उता रिया देश के कुछ भाग जैसे उत्रपिदेश में बलिया पंगाल में में वेंदिनापूर महराष्ट में सतारा करनाटक में धारवार और उडिशा में पंगाल सान तथा तांचेर बेटिश सासन ने मुक्त कर दिये मेदनापूर सरकार में जाती है सरकार के नाम से भी जाना जाता है अब अपना है उठारवे के बाद 19 वा ठीट ने मिल कितमें से किस केस की समझ संसार में चर्चा हुई और अभी युक्तों की समर्थन में अलवयट आइश्टेंड, एच जीवेंस, हैराल्ड लस्की और रो कितमा 1929-1933 तद 25 कमूनिस्ट क्यांति कारियों पर चलाया गया तो जिसमें तीन अंग्रेज भी थे इन बिद्दोहरीयों के समर्थन में आइश्टेंड, रोजविल्ड, वेल्स, हेराल्ड, लस्की ने टिपिड़ी की थी 20 वा कुष्टेंज है, सतंता पूर भारत में नम लेकिति मैंसे किसने केंदिये विद्द सभा में सोजा, सोराज दल का समर्थन किया, तो यह है, A option सही है, M, A, जिर्न, इसकी व्याक्षा देखते हैं, एक जनबर 1923 में, चितन जन दास, मौतिला, नहरू, नेलाबाद में ए स्विकार किया, मगर एक बात को छूड़कर किया, दल कौन से इनके चुनाव में भाग लेगा, केंदिये विद्द सभा में सोराज दल का समर्थन मुहमत अली जिन्या, आर और अबुल कलामाजाद ने किया था, 21 वा देख लेते हैं, अब गोपाल केशन गोखले ने किस भारत के सतन्तिता सैनानी, समाज से भी विचार और सुदारत थे, महादेव गुबिन रर्नाडे के सिस गोखले को भी तिये मामलों की या तिये समझ और उस पर अधिकार पूरुबग बहस करने की चमता के करन भारत का ग्लेड इस्टोन कहा जाता था, विभारती राष्ट क कांग्रेस के सबसे फिसे नर्म बनती थे, चरत निर्मार किया वासकता से पूर्टा सहमत होकर उन्होंने उन्नीस सो पांच में, सर्वेंट्स ऑप इंडिया ससाइटी की स्थापना की ताकि नौ जवानों को सारुपचनिक जीवन के लिए फिसिक्षित किया जा सके, महत्मा करना है तो यह उप्षन इसमें सही है, पहले दो मतलब चंपारण हुआ पहले 17 गये, 1917 में, फिर आया एहमदाबाद मिलहरताद, फिर एक खेड़ा, फिर हैं रॉलेट्टेक्ट, 1917 में, गांधी जी ने अपने विचारों पर आधारे 17 का पहला पहला पेव, 1917 में, बिहार में चंपारण नामकिस्थान पर किया, यहां पर यूरोपी ये वगीचों के स्वामी नील की खेती करने वाले किसानों पर बड़े अत्याचार करती थे, वे किसानों को नील की खेती करने उनकी पैदावार की सस्ती दरों पर बैचने को मजबूर करते थे, किसानों को अपनी ज खेड़े जिले में खराब पसल होने से किसानों की हालत खराब हो गई मजबूरन यहां किसानों ने भूमी कर दैरे से मना कर दिया इस संगर्ष में शर्दा बल्लबाई पटल ने सब्क्रिये भूमकाने वाद खेड़ा में ही जून 1918 में गांधी जिन अपने पित्थम बास्ति मार्ज 1918 को हड़ताल कर दिया मिल माल किसी भी इपकार से समझोते के लिए तेयार नहीं थे गांधी जी ने जगड़े की निप्टारे का वेतन किया गांधी जी ने बाजदूरों के वेतन में 35-35 की बिद्धी को चित ठहरा है भारत सरकार ने 1917 में सर्ट शेड़नी रॉलेट की अत्यक्ता में एक कमेटी सुनिक्त की जिसकी सिफारत पर केंदिये विधार मंडल में दो विल पिस्तोत हुए इतियास में विल रॉलेट विल के नाम से जानके सकते हैं इन दोनों विलों में से एक को 19 मार्च 1919 को पास किया गया है इस एक किसी भी बैक्ति को संदे के आद अधिया थे तैजी सब्सक्राइब नहीं है तो सी अप्सन है नातुला में इस गाला में नहीं है इसकी बैक्ति देख लेते हैं हिमाचल पिदेश यह सिफ़ीला है अवड़ा चल पिदेश में बांडीला सिक्के में नातुला और जम्मू कस्मीर में यूजला ठीक है तो हेमाचल पिदेश में सिफ़ीला अपनाचल पिदेश में बांडीला सिक्के में नातुला जम्मू कस्मीर में जोजला चौवीस बाद देख लेते हैं हम लोग सूची एक को सूची दोसे सुमलेत करना है जल्ब पात है यह नतीं है तो यह आप्सन से यह सुम दूद सागर मांडवी डुडमा मचकुन्ड गोकाग गाट करवा गोकाग हो गाट करवा जोग स्तरावटी इसकी ब्याक्राद देख लेते हैं दूद सागर मांडवी डुडमा मचकुन्ड गोकाग गाट प्रवा योग तरावलती इसकी बात करते हैं चपीस कुस्छन की ने मिगत पाड़ी जातियों का प्ष्च्च्चम से फूर मैं सही क्रम पहच्च्च्चन है तो सी अपसन गारो खासी जैतिया नागा बिरकल मैं दिए पहाड़ियां जातियों का पश्चिम से फूर्ट साई क्रम है गारो खासी जैतिया नागा 26 वा कुष्चन है मारा सुची एक को सुची दो से सुन ले करना है इसकी ब्याख्या दिख लेते हैं हम लोग टी ऊस्थ कटी बन दिए मैं साइलेंट वेली संकू वेक्ष है है हिमाचल के दीश में कर्च्च बनस्पती है सुनदरवन उपथजरवन है राजिस्तान कि इसमें पर इसे डी ओप्सन सही है कि रूष्ट कटी बन दिए बन है साइंड वैली साइलेंड वैली संकू ब्यक्षान वान है मार्चल पिदेश कर्च बनस्पति है सुंदर बन पत्जड बन है राजिस्तान 27 देख लेते हैं उत्तर पिदेश में कितने किसी जलवाई चित पाये जाते हैं तो C उफ्षान नो उत्तर पिदेश में किसी जलवाई चेतों की संक्या नौए चेत्य वहावर्थ एवं तराई चेत्ट पष्च मो कि हृप कि शंकी वड़ोले से बनेगोंosa है कि तापी शक्ति गलत बाकि तीनों शहिए सौरी यह नेमलेकत में कौन सही सुमलित है तो यह ओप्षन है इसमें है दो तीन दो तीन चाहि मतलग एड़ूप की ताफिय सकती ग्रह यह सही नहीं है सवरीः चलविद्य पर योजना है घर शिचाई पर योजना सबसांतौन कीполग और ऐसी है तो इसमेजद काल में कि गोडवाना सेलों में कुल कोईली का अंठाउन में पितिसत भाग पाया जाता है से इस दोपिती सकती थी है कि अक्टर शरी यूगेन उन चटाना में मिलता है गोडवाना उन चटानों का सबसे फिर्मों चित बश्चे मंगाल जारिखन दुडिसा राज्यों में अरिस्तत है जहां से कुल उतपादन का 76% कवेला पर आप एक गोडवाना वीटन मीनस विकार का है जिसका उप्यक्षक कोवेला की रूम देश में के लो इस पाद के कारखाने में किया घान ती से नियम लेकिन लो इस पाद कारखनों में से कौन का च्छित के समीब नहीं है तो डियों सेलम जमसेत पूर रावूर केला दुर्गापुड एकार खाना इस्तेद हैं वही लेकिन समीब में नहीं है मतलब पास में नहीं सेल इसकी ब्याख्या देख लेते हैं जमसेत पूर उडिशा के गुरू महीर सानी मयूर गया बन्य की नुवा मुंडी खानों से लुएस कोईला जरिया की खानों से चुना पत्थर वेहार उडिशा की खानों से जल स्वड रेखा और खरन कई नदियाओं के पोल काता ठीक रावल की दर उडिशा में क्योजर गोना जरिया एवन तल्चत खानों से घुला मिलता है हीरा कंड से चल बित्थर उडिशा के वीर मित और हांती वारी से ब्राह्मन नदी वास्यक नदी प्रवने बांत से पानी मिलता है जल चैनने मुम्माई विस्था का पठना ए बाजान दुर्गापुर चोटा नामपुर पठ के लिए एक बाजा रहे है को असलम है जो इसमाद का ख़के एक साल के माल के च्षित में समीप नहीं है कि भी ओप्सन कि सुची एक को सुची दो से समुलिक करना है अलूमिनियम है इस्तिति जाए है बी ओप्शन सही है, दो चार, एक तीन, मतलब बाल को कोरवा, हेंडाल को रेनुपोर्ण, इंडियन एलुमेनियम कम्पनी हीरापोर्ण, पर नाल को कोरापोर्ण, बाल को कोरवा, हेंडाल को रेनुपोर्ण, इंडियन एलुमेनियम कम्पनी हीरापोर्ण, नाल को भारत के सरबार suffer भाला गया बंदर्गाति ब्रका सबि esky χ औराठीब नियुबड ली कि अचाजी यदे के बंदर भारत के पुरुआ किनारी पर इस थे सबसे बड़े में मंपत अच्वड पार बनाया गया है इंशतक्हर हमार सब्सक्रथी किनारी पर तो बंगाल की खाड़ी वह महानदी के समीव संगम पर रिस्तित है अब 33 बाद देखते हैं करक्रेका नेमलेकित में सिक्राज्यों से खुकर गुजरती है तो यह उप्षन सही है एक दो चार सही है गुजराज श्टिशगर जारक उत्तप्रदेश से नहीं हो जाती है इसकी ब्याख्या देखते हैं भारत में मुख भूमी इतभी के उत्री पूर्वी गुलाज से आर्ड डीरी चार से 37 डिगरी चै उत्री एक चार्ट डिगरी साथ से 27 डिगरी 25 पूर्वी देश आंतर की मुख देश देते हैं 82 पूर्वी देश आंतर इसके लगवग मद्द से गुजरती है इसी देश आंतर के समय को देश कमानक समय माना जाते हैं यह इलावाद के निकर नहनी से गुजरती है यह भारत को उस्ट कटी बंदिये वागों में विवाजित करती है करक लेखा भारत के जिन पिदेशों से उकर गुजए पिमे गुजरात राजिस्थान वद्ध पिदेश जट तीस गड़ जहर कंड पष्चे मंगाल तिप्पुरा में जोर। तो याद रखिए इनमे इसा गुजरात राजिस्थान वद्ध पिदेश तीस गड़ जहर खंड पष्चे मंगाल तिप्पुरा में जोर। सबसे बड़ा पठा रहे हैं तो सी ऑप्षन है को लो रॉराड़। कि श्रयुद राज अमेरे क्या तछिंट पफच्ची में चेत में बिस्तारित गो法। ल रॉर रैंड़ो के पठा सबसे बड़ा आथ है तीन लाग थीफ हयार बायट किलो-मीटर चेत में वत्था थे जब कि कोलंम्भी या पर थार एक लाग साथ हजार बार किलोमीटर चित में विस्तावते हैं 35 वह बर्सा की मात्रा निर्वर करती है तो वाई में बी ऑप्सन से यह वाई मंदल में नवी पर छियां पर नमी पर हो बर्सा रेंप पिकार का संगनन ने पित बी की सतर से पानी बात्पित होर उपरिmlle 에 गता है ऐसे कैजिते हैं ये परेंट मात्रा का हर दूसृ सरा हभार में भारी हवाता होराय अने से घंदा सक्षे होना पोंसहल में पर doorstep पहुछना उत्तर श्पष्ठ है कि बर्सा की मत्रा वायूनल में नमी पर निर्भर करती है बर्सा तीन्त कार्गी होती है संभनर्ण यह बर्सा परवधिय चक्वाती बर्सा 36 से जिखते हैं निमने में वेशे कौन विसाल तम हिमनद है तो डी आप्शन है सिया चीन इसकी लंबाई है शत्र दिन पच्छासी किलोमीटर सियाचन हिमनद है जिखतर किलोमीटर गंगोती हिमनद है 26 और जैमू हिमनद है पांच किलोमीटर अब हम लोग देखने हैं एक चतिस सैंतिस अधो लिखित मैं से कौन सीथ महासागर धारा नहीं है तो डी आप्शन है अगुल हास है अगुल हास कि अगुल हास कनारीज दिखिर थंडी है हम बोल्त यह भी थंडी है उल्वासी यह थंडी है अगुला से गरम और स्ताय नहीं अर्थी सिलात सागर एक उधारत है तो तो औस आप्शन है अक्छिय दोड़ी का है अक्षे दोनी का उतार है ने श्लाद सागर अफीका के फूवी चबूमी में ये लंबी दराद गाती है जो मलावी जील से परम होकर तर में लाद सागर को पार कर दूर में तर सागर तक पहुंचती है कि उन्तालीस है ने मिलकेत में से किसे बाइव मंडल के प्राक्तिक संतुलन के लिए कारवंट आई उक्साइड की उप्योक्त संत्ता मानी जाती है तो भी ओप्सन है जीरो प्वाइंट जीरो थ्री है जीरो दस्मला जीरो तीन पीजी सब बाइव मंडल पिथवी के चारों और हवा की विश्टत भंदार को कहते हैं यह नेक गैसों का मिस्टन है जिसमें फोस ओर्टरल पदार्समों के कंड आसमान मात्राओं में तेरते रहते हैं नाइट्र दस्टों कि वाइंट्र में पाय जाने का पिदिस अतने पकार है नाइट्रोजन अठातर पिदिसर ऑक्सीजन इकीस हाउर्गन जीरो दस्मला तेरान में पितिसर औरफन डाई ऑक्साइड है 0.03 पितिसर सीओ टू यह भारी है सोर विकरेंड के लिए परागम है किंतू पार आतापमार में बिद्धी में सहाइक है, प्रोटू प्रोटू कॉल, उननीस सो संताउबे इस वी के द्वारा इसमें इसकी मात्रा में कमी किया जाने अपके बारे में बैस्विक सहमती बनी है, चारीस है, नम्लेट में से कैसे यॉरोप की तेलराद्दानी कहा जाता है, तो डर७ी और डीन, arbeiten को कहा जाता है, जराजीर में विसाल कहवा और वगानों को कहा जाता है, तो फजेंडा ड्र७ी और ऑप्सन सही है, दच्छिन अमेरिका कुल छेद भलका के वल्दस पिती से भागी खेती के योग है अधिक तर क्रिस्टी योग गूमी अर्जिंटीना और अरुबे में है जहां गेहूं और मक्का की अच्छी खेती होती है द्राजील, कोलंबिया, एक्वाडोर, संसार में कहवे के सबसे बड़े उत्पा रखें यहां की लाल मिट्टी कहवा की खेती के लिए उपयोकत है यहां कहवा के बड़े बड़े बागान मिलते हैं जो थजैन्ना कहलाते है 42 वाए निमलकित में से किस देश समुवी की सीमा इजरायल से लगी है तो यह उप्शन से है लेवनान, सीरिया, जॉर्डन, मिस लेवनान, सीरिया, जॉर्डन, मिस इजरायल, जॉर्डन, सीरिया, लेवनान, बामिस से सिगरा हुए है इसकी स्थाबना 14 माई 1940 को फिलिस्तीन के विवयाजन के पर सुरूप गई, यहां की लगवक 16-300 जन्सां के आरब समधार से संब्ल देते हैं, जबकि 16-300 जन्सां के विदेशों से आई है, जिने ओलिम कहा जाता है, जबकि जिन यहूदियों का जन्म इजरायल में उगवा उन कि रूप में फियूग की जाती है, तो सी ओप सन है, लोडविक्स नहर, इसकी भी आखिया देखेते हैं, लोडविक्स नहर दच्ची जरमियूद में, अंतरिक जल्मार्ट के रूप में फियूग की जाती है, बोलगा डोण नहर एक जहाजी नहर है, यह बोलगा नदी और जोड़ती है, यह नदी कैसिपी है, सागर, जोब सागर, और काला सागर को जहाज रानी के लिए जोड़ती है, स्वेज सागर नहे रूस पर रह स्वेज सागर को जोड़ती है, जाज के लिए। 46 वा पर गुछ नहीं है, तो इसकी D ओप्सन है, मालदीप, मलावो, गीनी विसाओ यह जातनी है ताइब है निकारा गुआ ना गुआ है मालदीव माले है मालवीर के ओडानी माले है पैंतालिस देख लेते हैं जोगे पैंतालिस सुची एकको सुची दोस्रे संभलेत कर नाहेयन नगर उन नदिक तो एकोबशन सही है खालतूम, नील नदी कनारे, द्राज्या वेले, यह जेरे, राटर्डम, यह राइन नदी, पैरिस, सैन, इसकी ब्याख्या देख लेते हैं, खालतूम है जो नील नदी राज्या वेले, जेरे, राटर्डम, राइन, पैरिस, सैन, इसकी ब्याख्या देख लेते हैं, कि 2011 के नंदील राटर्डम, ना के अन्ति मात्मों के अन्थार दिये गए, राज्या मनेन, कि अनुसूचित जंचाती के क्ल सैन्ख्या उसका प्तर प्धिएश में, आपको बता देहिए कि अनुसूच जंचाती का चन्ख्या है, क्ल 11.24.230, जीरो दसम्लाग 630 बिहार में 13,36,530 एक दसम्लाग तीन पितिसद तल्वन लाणग में 7,94,670 एक दसम्लाग एक दसम्लाग पितिसद केरल में 4,84,849 एक दसम्लाग पॉंच सेंतालीसव कुष्चन 2011 की जन्गरना की अनसाने मलिक्त में किस राज्य में जन्सयंक्या की कमी आई है तो यह है नागा लेंड एक दसम्लाग पितिसद में जीरो दसम्लाग पितिसद मड़ीपुर में में बिद्धी माइनस चीरो दसम्लाग 6 मड़ीपर में 24 दसम्लाग पॉंच तिफ्पुरा में 14 दसम्लाग सिख्के में 12 दसम्लाग अरताली से नीचे दे गए कथनों में दीए गए हैं इन्हें देखना है कथन आपको बता दें कथन यह है विस्ट स्वास श्रंगठन डवलू याचो कि अनुसार उन्नी सो तेरानुय में विस्ट में 16.5 मिलियन मित्यू छुआ छूद की बिमारियों के कार्ण हुई और आरे सवास्थ नेवजन के मिना नंगरी करन के कारण इस प्रकार की बिमारियां फैलती है घी आप्सन इसमें सही है यह आर दौनों सही है पर अर्गी सही ब्याख्या नहीं करता है इसकी भी अख्या दिख लेते हैं विस्ट स्वास्थन ड्रगठन उनी सट्हरान में विस्ट में संक्रमाग रोगों की कारण उनी सच्छान तब सत्रा मिलियन लोगों की मौत हुई किन्तु इसके अर्थरेक्त इसमें के लिए अनकारण भी जिम्मिदार पाने जाते हैं इस इस पिकार की समेस्या का प्रमुक कारण स्वास्त नेवजन का ना होना है उननचार देख लेते हैं निमलिकत में कौन एक सही सुमलिक कौन एक राज आर्थिक दिरिश्टी से सबसे उपन किंतु लिंगन पात की आधार का सबसे नीचे है तो डी ओसन है हर्यान उपयोक्त द अच्छा सब्रस्यम भारतिय समिदान में राज्यों का संग्व कर शुक्त के नौर्थ अमेरिका आसक्ष自रियंwhy Quando Acts 271-परमौणएर सबस्टा है Allah कि इस नौर। Cassius 1-1-7 सब्सक्राइस नौरथ आधाया है नासला की प्रदू के एक आई कि अनुसार भारत राज्यों का संग है, जबकि अमेरिका के सम्मिधान में संग की जगए, फेडरेट, रेशन की जगए, बिवस्ता की लिए है, वास्ता में भारतिय सम्मिधान में दूसरे देशों के सम्मिधान से बहुत कुछ लिया गया है, इसलिए भारतिय सम्मिधा सब्सक्राइब यहां जनता द्वारा सरकार एक निश्चित कारकार के लिए निर्वाद चुत होती है कि तथा कथन सब्सक्राइब भारत अपना लिखेट समिनान है तथा कारण भी सब्सक्राइब अब बावन का कुश्चिन देखते हैं नियम लिकित में से कौन समिनान के रचे 21 के दाएरे में नहीं आता है तो यह उप्सक्राइब बाकी तीनों सही है गाहल को चिक्तिशी है साहता परमानन बना भारत संग उनीस और ठाण बे में कारिश्थल को महलाओं का लेंगी कुथ पीडन बेसाका मामले में अनुचे 14 1921 तथा पानी की गोड़वत्ता कुदूसित करना समिनान के अनुचे 21 में सामिले मित्ति दंड अनुचे 21 के इंतर गलत नहीं आता है तरी पर वाकुष्चन है भारत एव अमेरिका की राजने के विवस्ताओं के बीचित निम्लेकर में कौन सी विवस्ता है समान है तो यह आउप्सन सही के वल दीन कुछे सदन में कुछ मन उदी सदस होते हैं अब बाकी तीनों गलत हैं अवसिष्ट शक्तियां अब कर दो की सकती है यह सही है बाकी तीनों गलत है यह दो चार गलत है अवसिष्ट शक्तियां के पास है यह गलत है अवसिष्ट शक्तियां राज्यों के पास है यह भी गलत है कुछ सदन में कुछ मनोरी सदस होते हैं य छो उसको भारत सों कुछ है जाना है उस इस में काश ऑता होग ! अच्छी ने के पास भारति यहां संही है! जो उस सद्ल था सब में मनोईद था , इस इस ऑास्वाथ है ! इस आस्वांता के लारा कुछ समाना है ! राश्टपती का इस सेहूं का सरोच कमांडर होता है ! चंगरवा कुश्चन है लोकसभा का दीवेशन गठित करने की घथुगड़ पूर्ती कितनी होना चाहिए B option सही है सदन की सदस्वों की कुल संख्या का दस्वा भाग हो B option सही है कोरम या गड़ पूर्ती सदस्वों की निम्मतम संख्या होती है जिनकी उपस्तिती में सदन का कार संपादित होता है यह पित्यक सदन में पीठा सी नदिकारी समय कुल सदस्वों का दस्वा भाग होता है इसकी इसका आयत है कि लोकसभा का दीवेशन गठित करने के तो कम से कम 55 सदस्वों राजसभा का दीवेशन गटित करने हैं तो कम से कम 25 सदसावसक होना चाहिए यदि सदन के संचालन के समय कौरम पूरा नहीं होता है तो यह अध्यप्च या सभापती का अध्यायत थे कि वह या तो सदन को इस्तिकत कर दे या गड़पूर्ती तक कोई कार संपन ना करें बच्पनवा कुश्चन है सूची एको सूची दोसे सुम लिख करना है राज्य है राज्यों सभा के सरस्तों के संचालना तो सी ओप्सन सही है सुम गुजरात में 11 करनाटक में 12 केरल में 9 और इसा में 10 कि इसकी व्याख्या दिखेगे दें लोग गुजरात में 11 राज्यसभा में 26 करनाटक में 12 लोग्सभा में 28 केरल में 9 राज्यसभा में 20 और ओर इसा राज्यसभा में 21 तो सी ओप्सन है नाव निर्माजित लोकसभा के बरिष्ट तम सदस्थों में से एक को समीधार में वर्षता की गई कि फिछले लोकसभा के अध्यक्ष नई लोकसभा की पहली बेटक के ठीक पहले तक अपने पत पर बना रहता है गतर दिए हैं लाए हैं आमतोर लोकसभा के बरिष्ट तम सदस्थ को सफद दिलाता है अध्यक्ष के अधिकर सब्सक्राब के साथ लिय्यक्षु नई लोकसभा की पहले बेटक से अधिकारी होते हैं उसका मूल कर्थब नए सद्रों को सफद दिलाना, वह सदन को नए अध्यक्षबा चुनाओ करने के लिए मदद करता है, जब नए अध्यक्ष चुन लिया जाता है, तो पोर्टेम सपीकर का पद स्वेम में उस समाफ्त हो जाता है, अता है पर अल्वकालिक हुटा है संपाउं देखते हैं राजसवा का सर्व प्रिथम गठन किस बाइस हुआ था तो सी अपसन है 1902 भारती समिधान के फिवर्टन के बाद काउंसिल ऑफ स्टेट्स राजसवा का गठन 3 अपरेल 1902 को उगा इसकी पहली वेट तेरा मईए 1902 को इसकी अध्यक्तर ततकालियों को प्राक्टर श्रेफ बल्लिया जादा कि द्वारा की गई 30 अगस्त 1901 को सभापती के सदन में गुष्णा की कांसल ओं स्टेट को आप राजसवा के नाम से जाना जाएगा जातब है कि समिधान के अच्छित 80 के अंसार राजसवा का गठन 250 स सदस्वारा होता है इसमें 12 सदस्वारा के नाम राठपती द्वारा निर्देशित किया जाते हैं से 238 का चुना और राज्यों तत्हसंग राज्चेत्रों के विधान सवाहों के सदस्वारा आप तत्यक्ष रूप से किया जाते हैं अंठाओं कोश्षा हैं सांजवारा से साम्रिक विषेस अधिकार हैं चर्चा व टेवन पिक्रिया की स्थन्दता ये ओप्शन सही है राम्तिर की विषमों के संचालन का अधिकार ये भी वी और चौत्रा सही है प्रिजित को सदन से बहार रखने का विसे सदिकार इसकी वियाख्या देखते हैं समीद्यान के रिचे 105 तीन में सद के दोनों सदनों के सदस्तों को कुछ अधिकार पदान किया गया है यह है विसामेले कि संसद का धी वेशन चला हो तो ने नया एक गवारी आदी में जारी कि समन से छूट है यह एक ब्यक्तिगत बिसे सदिकार है अर्न सभी सामोहिक बिसे सदिकार है उनसट है निम्लेकित कत्रों पर विचार कीजिए नीची देए कोर्स से उतना उत्तर चुरिये है तो भी उतन सही है एक उतीन राज्यपाल कोच ने आला है कि निया अधिस के निव बिधान सभा का हिसार नहीं है यह गलत है उन्हें बिधान परिशद में कुछ सदिकार को मनूनित करने कादिकार है उनके पास कोई नियायक सकती नहीं है गलत है व्याक्या देखिए पर राज्य बिधान मंडल में राज्यपाल एबं बिधान सभा सामेल होती है जह राज्य विधान परिशत कुल सदस्वों के छटे बाग को नामित कर सकता है, जिने साहित विज्ञान कला साहिकार का अंदूलन और समात सेवा का ग्यान हो, इसका विभारिक अन्भा होता है, समिधान के निचे 161 में राजपाल को छमा यादी की और कुछ मामले दन्डादिस के निवल साथ देखते हैं, राजशबाद वाने समिधान के निचे 249 के अतरगत पारित संकल्प, जिसके द्वारा संसत को राज सूची के विजए विधी निर्मित करने का अधिकार दिया गया, उप्तरवत रहेगा, सिय उप्तन है, एक बार्स के अधिर नहीं हो, समिधान के निचे करने का निचे करने का नियुकि निर्मित अधिका दिया गया है, यदि राजशबाव में उपस्के तो उसमत देने वाले सदसरों मैं सी और गोशित किया गया है, तो जब तक कि इस संकल्प वे उस संसत के लिए विजए के समान्द में भारत के शंफू chu चिट, या कंभार किसी भाग के लिए विधी बनाने विधी पूर्ण होगा इस खंड कहनता है पारित संकल्ब एक बस से अधिक अनहीं दीकित ऐसी अवधी के लिए प्रवित्र रहेगा जोस्त में वी निर्दिष्ट की जाए एक सट बाद देखते हैं इन्हें में कितमें कौन सहकारिया अंदोलन का सथ से था तो सी ऑप्सन है डॉक्टर एस आर रहें 1983 में केंद सरकार ने उस्तम नियालाई के सिवा नियादीस आर एस सरकारिया कि अधिप्टा में केंद राज संबंदों पर एक तीन सदसी आयूग का गठन किया इस आयूग के 29 सदस वीस से रासन और और एस आर शेयन थे आयूग ने एंतियम रिपोर्ट अक्टूबर 1987 में फेस की वो इसका सार अधिकारिक तो पर जन्वरी 1987 में जारी किया गया थैयूग ने केंद राज संबंदों मिस्ताहर के लिए 247 से फारेस हैं फिस्तुत की थे अब अब अपना है 162 में इसमें कौन अंतर राज्य परिश्यत का गठन करने के लिए अधिकरत है तो भी अप्स्तन राष्टति इसकी ब्याख्या देख लें समीनान के अच्छे 263 राज्यों की मद्द फरस्पर केंद एवन राज्यों की मद्द समनवाय के लिए अंतर रा इसी परिशत के कंतबों इसके संगठन और विक्या परिवासित करन शक्ता है एक सब्सक्त नेमित अंतर राज्य परिश्यत की स्थापना को सुझाव केंद राज संबंदों पर गठ्ट सहकारिया आयो 1913-1987 ने दिया था अब बात करते हैं लोग नेमिलिकत में से कौन एक शेतिये परिश्यतों के लक्षन नहीं है तो यह उप्षन है यह एक संगिदाने संस्था है यह नहीं है पांच शेतिये परिश्यतों की स्थापना राज के पुर्णा गठ्ट नदीनियम 1956 के अंतर की गई था यह भी सही है और यह यह उप्षन भी सही है यह यह भी चंडीगर्ण राज नहीं है फिर भी वह एक शेतिये परिश्यतों में सामेल है कि आगया डी ओप्षन भी एक प्रामरस दाई संथा है इसकी ब्याक्ष्य देख लेते हैं शेतिये परिश्यतों साम्वीदिक निकायना की संभीधान इसका गठन सलसब द्वारा अदिनियम बनाकर किया गया जो की राज पुनर गठन अदिनियम 1956 है इस कानून ने देश को पांच चितों में विवाजित किया उत्री मद्द पूरवी पश्चिम दच्छडी पितिक चित के लिए एक चेतिये परिश्यत का गठन किया गया चेत करती हैं एक एवल चर्चात्मक परामर्स दाई निकाय चंडिगर राज्य ना होते हुए भी उत्तर छेती परिशत में सामिल है इसका मुख्यल है नई दिल्ली में चौसा ठेंडम ने नीचे दिये दो कथन दिये गए कारण अभी कथन कारण भारत में नया एक उन रिक्षण का छेत सीमित है भारती समिधान में कुछ वदार की बस्तों है बी ओप्सन सही है आर ए और दोना सत्ते हैं लेकिन आर एका सही व्यक्या नहीं करता है इसकी व्यक अधें मार्ग निकाला नयाएपाल Kale को ही है कि सक्ती दी गई कि होहा है किसी बी विधी को जो बिधान मंधल की सक्ती के बाहर है कि समिधाने उधर खिंद है ना ला है क्रतूं की संकलपना आइलेंड से संसदी में पेड़ाली आई में दो कथन हैं और शुनाओ की गोष्णा राजमित्रिक दलों को आदर्स आचाहर सहिंता का फालन करना होता है फिर और है कारण आदर्स आचर सहीता को संसद ने खदीर नहीं हमित किया है तो यह उपसंद सही है यह सत्य आर्फ सत्य एकी ब्याक्षा देखते हैं इसकी आम तोर पर निर्वाच्छन आयों चनाओ के क्रिया की सुरुवाद के कुछ सब्ता है पहले एक संबाद दार्ता समीलन में चनाओ के क आज एक संब्सक्राश्च के उपरांस आमीदवारों युग राजनितिक दलौं पर चनाओ अचा सहीता तत्कालागू हो जाती है चनाओ प्रचास के दोरां चनाओ लड़ने वाले राजनितिक दलौं युग अवाद्वारों उसे यह एक्टा की जाती है कि नवाच्छन ए अब बात करते हैं 66 वा कुष्टन सुजी एक को सुजी दो से सुमलिक करना है इसकी भी आख्या देख लेते हैं हमनों डाले ठीक है कुष्टन पढ़ लेना 38 समिधान संसोदन नियाएक पुनर रिच्छर सक्ती का सकरी सीमन 44 समिधान संसोदन संपत्ती का दिकार को मौलिक दिकार से अटाया 61 समिधान संसोदन है मता दिकार की रही 21 बस से 18 वर्श कठाना चैक है अड़भीस है नयायक पूर्ण है एक चछट्सक्ति का सब्दे का जोड़ा जाना थीक है 38 है न्यायक टोर्भीच चव्दि को पर इसी में अ ररतालीस है न संपत्ति के अधिकार को मुलिक के अधिकार चैत आना कि एक सट है वह समीदान संसुदन मत अधिकार किया आयू 21 बार से 18 बार सगठान व्यालीस वा समीदान संसुदन है उब देज क्या में पंतने रभेक सब्देकार जोड़ा है अब यह सब्सक्राइब संब्धान भारती समान की त्यायलीस ची में नेमलकत में क्या बंदित है तो चारों से है मतलब संग के मंतरी के लिए पतकी सपत का प्यारूप है उचितम नियालाएगे मुखनया तौण books ले जाने वारी सपथ का प्यारूप है भारत के राचपति के लिए सपत का प्यारूप है संसत के सदस्वान द्वारा ली जाने वाली सपत का प्यारूप है अब हम बात करते हैं इसकी ब्याख्या देखते हैं भारती सम्मेजान की तिख्यान के प्यारूप दिये गए हैं जो संग के मंत्री के पत्की सपत का प्यारूप है किसी राजि के मंत्री के लिए पत्किस्फत का प्यारूप है, कि निर्वाचन एटु अब्हरती द्वारा ली जानेवाली सपत का प्यारूपरूपरूपरूपरूपरूपरूपरूपरूपरूपरूपरूपरूपरूपरूपरूपरूपरूपरूपरूपरूपरूपरूपरूपरूपरूपरूपरूपरूपरूपरूपरूपरू कि अब देखते हैं 68 वा कुष्टन निम्लेकित में सही सुमलेक नहीं है तो डी ऑप्सन लेखानवान बजट मांगों पूर्ण रूप से दिध्य वर्स के लिए फारत करना बाकी तीनों सही नीती अन्नुनोंवेदन फिस्ता बजट की मांग को घटा कर एक रुपया कर दिया नित वेता फिस्ता बजट की मांग मैंसे एक निर्दिश्ट रासी घटा दिया सांक्यत क्षिट्ख की मांग में से एक सुरुपे कम कर दिए जाना इसकी व्याक्या देख लेते हैं हम लोगे बजट पास करने चुबिप्रिया बजट पेस करने किAngel आ está इस पर चप्रचा करने और हनुदानों की मांग और सुईक्यत करने आप करने नहीं का पिशासन चलाने के लिए सरकार के पास पार्याप धनों कलब थे वो इसलिए लेखा अनुदान के लिए विस्टे बंद किया गया जिसके द्वाना लोकसभाग हो सकती दी गई कि वह बजट की पूरे होने तक किसी भी तियवास की कि ये भाब के लिए पेशगी अनुदान से सही उत्तर चुनी है तो इसकी ब्याख्या देख लेते हैं भारत सद्कवाद द्वारा प्यारम की निम्लिकत योजनाओं का कालिकिन निम्लिकत अपनी जो कन्या संब्रिद्ध ही योजना है ये 22 जनमरी 2015 को अटल पैंशन है एक जून 2015 को मेक इन इंडिया 25 सेप्टमर 2014 को कि अब अपना सत्तर है सामाजी त्रक्षा दिनी हैं 2008 के अंतर के त्यारम की गई राष्टियस स्वास्त बीमा योजनाओं अच्छा दित करती है कि केवल संग्डिच छेत्रों के सेमें को को केवल गरावनिस सेमें को को कि इसमें सी ओप्षन है केवल आज अंग्डिच छेत्रों के सेमें को ड्याख्या दिखते हैं राष्टियस स्वास्त बीमा योजनाओं योजनाओं रोजगाय मंत्रायले भारस सरकातों आं गरीवी रिखाय से नीचे रहने वाली परीवारों के लिए सामाज एक सुरक्षा था तो पी ओप्षन से 28 पिती एक हजा लाइफ बरत ग्यारवाई पांचरवाई सी योजनाओं राष्टी विकास परीशत का अनुबोधन नीच सेक्टम हद हो जाए साथ को प्राप्त हो गया था सिच्व मित्तिवदर को गटागर 28 अमात्तित मित्तिवदर को गटागर पि जिन अंदर को दो दसमलों दो पॉइंट दसमलों एक पिती सथ लेंट से लाना बहत्तर है आर्थिक सर्वेक्षन 2015-16 की अनुशार नेमने कित्म में से किसे भारतिय विश्टा का चेक्ट वियू च्टॉती माना गया तो सी ओप्षन से यह भारतिय विश्टा का सामाज गम रहत सीमित बाजारबाद की ओर जाना आर्थिक सर्वेक्षन 2015-16 की अनुशा भारतिय विश्टा का समाज वाद सिन्य गमन रहत सीमित बाजारबाद की ओर जाना एक चक्वियू चनौती माना जाते हैं तेहत्तर इन्म लिखते यह ना विचार कीजिए उने आरंग होने क अब इसकी हम लोग डारेक्ट हुए आप क्या देख लेते हैं प्यद्धान मंत्री जन धन योजना इसकी बात करें तो अठाई सगस्त 24 को फिर अपना डिजीटल जेंडर एटलस फोड़ एडवांश सिंग गल्स एजूकेशन नौमार्च 2015 मुद्रा बैंक थी जो आठ अप अब है चोत्तर निम्ल कितमे से समनुवित बाल विकास सेवा में उजना के अंदर कौन सी सेवा नहीं बताने होती है तो सी अप्सन है बच्छों को निसल के उस तक एवं विद्ध्याल है पूसाक का वित्रन इसमें पूरा काहर भी होता है रोग पिती च्छन तीन से सेवान कराने वाली महलाओं के स्वास्त पूसन एवं सेक्षट सेवाओं को एकिकरत करने की योजना है यह महलाओं महला और बाल विकास मंत्राली की अंतरगत 1975 में फैरम की इसमें बच्छों को निसल पूस्तक एवं विद्ध्याल है पूसाक की वित्रन का कोई लिख नहीं नियात निश्पादम केंदिये बजट 2017-18 में सरकार का एजनडा टी इस इंडिया अधर टांस्पोर्ट निया इंडिया निर्धायत किया टी इस इंडिया को आँगे बढ़ाने के लिए बजट पिस्ताओं को दस विश्ष्ट इस थम्मों के अंतरगत रखने का विस्ताओं इंजन में सामिल किसान गिरामी डावादी हुआ निर्धन इवा मंचित वैंग आओ सररचना विद्धिय छे डिजीटर अर्दवस्ता लोकसिवा विवेकून राजकोशीय प्रिबंदन और कर्प्रवास पिसासन निर्याद निस्पादन इसमें सामिल नहीं है शेत्रवा कुश्चन है बुलक कैपिल स्वेल पूंजी पती किसे कहा झाता है तर दंधों केसानों को जिनके पास कुछ साधनत है और धनन नहीं इल्ग गुंचन जाताै ंधिनके पास कुछ साधनत है पर neighbor दंग नहीक samma ससत्रवा कुश्चन है निमलिकित में से किस वर शयवत्राश्रंग ने परम गरीवी की परिभासा अंगी कृत की थी तो भी अप्सन है 1995 शयवत्राश्र द्वारंबस 1995 में परम गरीवी की परिभासा को अंगी कृत किया गया था इस परिभासा के अंसार पूर्ण गरीवी एक ऐसी सर्थ है जिसमें मनों की बुनियादी जरूरतों की गंभी समस्या हैं बोजन, सुरक्षत, पेजल, स्वक्षता, इस्वविदा, स्वास्त, आसर, सिक्षा युँन सूचना सामिल है। आराम, बाकी तीनों होते हैं स्वास्त, सिक्षा, अर्थिकिस्ति, वर्ल एकोनोमिक फोरम द्वारां गिलोबल जेंडर गैप, इंडेक्स के आंकलन एतु, प्राचल के रोम में स्वास्त, सिक्षा, अर्थ विवस्ता और राजनीती को प्रयोक्त किया जाता, उपरोक्त विकल फुष्टवि से 25 से ट्रेक किया आजाता है तो यह उप्छन है, डॉपलर भाव को अज्छ भाव को इसके व्याख्या दिखते हैं आम लोग किंतम प्रेख विथ्वि से 25 से डॉपलर भाव से ट्रेक किया ग्रकता है इसके लिए डॉपलर करुग का पयोंग किया जाता दोपलर द्वारों ऑफगुराय को ट्रग किया जाता है जिसमें ऑपगुराय इबां के रलेत के कुल बल्वों की संख्या पांच अता कुल छमता सो इंटू पांच मतलब पांसो बार्ट समय बीस गंटे बित्वुत खर्च वार्ट इंटू गंटा अपॉन थाउजन इद्दस यूनिट ने कुल आई थे अब देखते हैं क्या सीवा कुष्ट यदि सो ग्राम चीनी को आधा अंत्रप्त चीनी का गोल तेयर किया जाए तो निम्द में से कौन सी बहुत इक्रासी नहीं बदलेगी तो बी ऑप्शन है आयतन द्रभमान बदल जाएगा गहनत तो बदल जाएगा सांधिता बदल जाएगी लेकिन आयतन नहीं बदलेगा सो ग्राम चीनी को आधा लीटर पानी में गहोल करते है और विलेयन में उसके द्रभमान में उससे परिवातन होगा द्रभमान में होने वाला परिवातन घनत को भी प्रवाहवित करता है करेगा सांधिता अब की मात्रा पर ही निर्भा करता है अता यह भी प्रवाहवित होगी किन्तु आयतन किसी के घेरने की माप होती है जो नहीं बदलेगा आयोग द्वारा जारी संसोदत उत्तक पत्रग में पिसंद का उत्तर यह सही माना गया था ठीक है अधियासी देखते हैं मोबाइल चार्जर होता है तो डी ओप्सन है एक अपचाई ट्रांस्फार्मर जिसके प्रेवक बॉल्टेज को नीचे करने के लिए किया जाता है इसके एक रेक्टिफायर भी होता है जो निम्न एसी करेंट को डी सी में करता है टेरास ही है टेलेवीजन दर्शक ड्स अंटिन करते हुए बर्साइफ में ओफग्रेज सिग्नल नहीं प्राप्त करते हैं क्योंकि सीवें, सहिस्स में दो और प्रेवक बुद्फार्षा कि बूने रेडियो अतरंगों की औरजा और फस्षी करता है बूने रेडियो तरंगों की उर्जा मूल देशा को बिचलित करती हैं एंट्रीना छोटे होते हैं ये गलत हैं अब इसकी ब्याक्या देख लेते हैं हम लोग सब पता चल जाएगा टेली वीजन दरसक डिश्ट एंट्रीना पेप्ट करते हुए बरसा में मौसम श्रेंगनल न कमजोर हो जाते हैं सिंगनल में कमी के दो कारण होते हैं परसा की थीबिता उगरे की साफिक चिक हुँचाई एंट्रीना छोटा होना इसका कोई विसेश कारण नहीं है अता है कतन एक गलत है कतन दो और तीन सही है एक कटा हुगा हीरा जग महागा हट के साथ चमकता है अब क्रांतिंग कोंड से अधिक हो जाता है तो विरल माद्य में पिकास करण का अवरतन नहीं होता बलकि संपूर्ण पिकास परावरतित होकर सगन माद्य में वापस लोट जाता है इस पिकार के परावरतन को पूर्ण आंत्रिक परावरतन कहते हैं कटे हुए एरे को जग मागा का खारण पूंड आंत्रिक परावर्तन ही है पचासी वा कुश्चन है भुपाल गैस दुरगटना का का खारण था तो ए ओप्सन से यह मैं थाइल आईसो साइनेट कव रिसाव बहारत के मद्पदेश राज्य के भुपाल सहर में दो से तीन दिसंबर 1994 को एक भायानक उद्दोग दुरगटना भी इसे भुपाल गैस द्रास्दी के नाम से जाना जाता है भुपाल इस्तित इूनियन कारवाइड नामक कंपनी के कारखाने से मेथाईल आईसो साइनेट मिक नामक जहरीली गैस का रिसा हुए जिसमें लगभग 15,000 से अधिक लोग अच्छासी बाद एल पीजी सिलेंडर के रसाओ से उत्पनत दुरगंद ने मिलेकित में किसकी होगी किसकी होती है तो यह है एथाईल मर्ग केप्टेन ब्या क्या है द्रिवित पेटॉलियम गैस प्रोपेन ब्यूटेन आइसो ब्यूटेन आधी हाइडो कारवन कमिस्रण ह यह बन घरों में रसोई गैस के रूम में फिव्क्त होता है इसमें अतेंत उच्छदाप पर प्रोटेन ब्यूटेन एवं आईसो ब्यूटेन जैसी गैसां दिरवित होती है यह देवित हाईडो कारवन के मिसनेंड को देवित पेटोलियम गैस या ल्पीजी कहते हैं यह प प्राक्त्हीं से बना ईसा है कुछ पौछ के पिकार के ever वारवा द्वारा बनाए जाता है बेकलाइट कीय लार लेकिसान आधिक इंतिम बहूलक कि उधारहे है 88 है यूरिया है एक नाइट्रोजन इप्थक कारवन कार्विनेट योगिग यूरिया एक नाइट्रोजन इप्त पारविनेट की योगिग इसका रसायन सुंहुत है नेज टू टूक सीओ होता है कार्विनिक रसायन के चेत्त में यह से कार्वामाइड भी कहा जाता है यह एक रंगीन गंदीन सफेद रवेदार जहरी लाटोस पताया थे यह जल में अती बिले यह इस तन पाई और सरी सरफ टाणियों के मूथ में पाया जाता है किरसी में न लोगार का उतपादम दिर्ब अमोनिय तथा दिर्ब कार्वन डाययोकसाइड किया विन किरिया से होता है नवासीवा कुस्ट्रे कुस्चन है निमलिक में सट कौन सार्वीनिक अंगूर इमली केला में फिच्छर मात्रा में बिधवान रहता है तो दियोप्चन है तार्टर एक कारवनेक अंगूर इंगली तता केला में प। पाया जाता है। सिर्क डूल में लेक्टीक अंगल तो दूरत कुछें है। नभेवा कुस्टन है, फलों के मीठे स्वाद का कारण है। इसमें। तोज डी ओप्सन सही है फलों के मीटे स्वाद का कारण उसमें पाई जाने वाली फेक्टोज है फल सरक्रा फेक्टोजन एक कार्वने क्योगिक है यह एक प्रांड जलिये है जिसका स्वाद मीठा होता है इसका अटम सूत भी गिलू कुछ की तरह होता है कि दूसरे कार्वन सीटू पर केट टाउन समूर उपस्तित है ततनकी लूपोच के सब के ही समान इसमें च्छै कार्वन परमाणों की सिंखला पाई जाती है एक अनुवा कुश्चन है सूची एक को सूची दो से सुंबलित करना है उत्पाद ने जा इस फ्रोथ है तो इसमें भी उप्सन सब्सक्राइब अपहीम है जो तना है अपहीम है जो फल है हींग है जड़ है तरवर है अपहीम है जो जड़से होती रवर तना कुने चाल है अब बात करते हैं बाउन वेवा कुश्चन निमलिकित में से कौन सभी सुमलित नहीं है तो डियो अप्सन है फिलो राइड आयंड अपच्छ यह गलत है पारा है जो मिना माता बीमारी होती है केडमियम एटाइटाइ बीमारी होती है नाइट्रेट आयन बीलू बेवी सेंड़ू होता है इसकी ब्याक्या दिखते हम वेमिन पिदू सकों से होने बाली बीमारी नेमन है पारा से मिना माता बीमारी केडमियम से होती है पाचन में और कारण है यार मानो सरीर में इस्टाच अप घटक इन्जायम डायश्टेस बिद्मान रहता है तो इसमें भी ओप्सन सही है ठीक है ए और आर दोनों सही कि तुब आर एका सही इस पश्टी करन नहीं करता है इसकी ब्याक्षा देख लेते हैं मानो सरीर में इस टाइट अफ गटक इन्जायम डाय इस्टेज बिद्मान रहता है परन्तु यह दोनों का कुई सीथा संबन्द नहीं है इस कथन और कारण दोनों सही है परन्तु आर कथन और कथन एक ही सही ब्याक्था नहीं करता है आग 14 पी क्योंस चुबाने पर नमलकितंकों में कौन सा दर्ध महसुस नहीं करेगा, इसलिए शरी दर्ध महसुस करता है, वे खलत दियेगे अन अन सुहि चुबाने पर दर्ध नेद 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 मस्तिस्क नहीं करता है वहां पंचानवेवार कुश्चन है निमलेखेत मैं किस जन्तु में खुर नहीं पाये जाते हैं तो B-Option है गीदड में खुर कुछ जन्तु के पाओं की अम्रीडियों के उस अंतिम भाग उका जाता है जो उनका भार उठाते हैं केराटीन नामक नापुन जैसे सक्त चीज से ढखा होता है फुर पाये जाने वाले जन्तु गोडा कथा जब्राच जिराप गेंडा दरियाई गोडा हेरन बक्री आ दी है जबकि गीदड के खुड नहीं होते पंचानव च्छानवेबा कुश्चन है इनलेकित में से कौन सा सही सुमलित नहीं है तो डियूपस्ण है गेस्टिन रख्त चाप का नीमन ये गलत है इंसूलीन है जो रख्त सरकराह का नेंतन करता है मेला टॉन टॉन है निद्रा का नेंतन करता है ऑक्ष्टी टोसन है इस अधियृति में सोनण करता है इसको अधियृति नेंतन करता है झेल संद सहाच का नेंतन करता है कि की या अ में होता है और गयश्टिक में दियों को है और हॉकलो । के लिए दीप्त करता है गेश्टिन का स्तरावन उदर में बोजन के पहुंचने से आरम होता है नियून पीएच इस रावन में उस्ट प्रोकावट लाता है अक्रत की कोस्काओं से पित का रिसावा होता है जो पित्तरासर में जमा होता है पित्तरासरी नालिका गरेनी में खुलती है पित्त बसा के मलत करन में मलत करता है और उसे बहुत छोटे मिसेल कडों में तोड़ता है पित लाइपरे जंजायम को भी सक्रीव करता है पित्तरासर में उपस्थित पत्थर पित के स्राव को बादित करता है जिसे में बसा का MLT करन बादित होता है अन्ठाउन वेवा कुश्चन है नेमलेकित में से कौन सा अनुवांसिक रोग नहीं है तो यह अप्सन है रतोंदी रजक हींदा भी है हीमोफिलिया भी वरणधा भी है यह अनुवांसिक रोग है टीनों रतोंदी नहीं है अनुवांसिक रोग है बिमारी है एस रोग के रोग गो तो दिन में तो अच्छी तरह दिखाई देता है लेकिन रात के वक्त तो नजदी के चीजों को भी ठीक से नहीं देख पाता है रतुनी का मुक करण बिटामिन एकी कमी है हम लोग इसकी Era pomida में कोँ सभी समलित नहीं है हम लोग इसकी डरैक्ट ब्याख्या देख लेथे हैं है भी इतामिन से उप्सन स्मय को हां वाग बच्चंन जूट को इसकी ब्याख्या नहीं है इसकी ब्याख्या वस्वाज्यों हिरु पाई या कमजोर होने कि सुखा हो कहते हैं विटामिन D का फ्रमुक श्रोश सूर है विटामिन की है यह पिती रक्तरावी कारख है विटामिन सी पिती स्करवी कारख है और एक अप्सन है विटामिन B12, पिती अरक तित्ता कारक है, सौबा कुश्चन है, ऐयोडीन की कमी से होता है, तो C-Hopson है गहेंगा रोग, ऐयोडीन माना शरीर का त्यावसक बहुतिक तत्त है, यह आउटू गैंथी के सम्मेट की या विधी के लिए आवसक है, जो सक्ति का निर्मान करते हैं, हानी फृत की टाञिँओं को मालती है और इसे के हार्मौन थायरॉकसीन की कमी पूरा करते है, अयोडीन मन को सांती पितान करता है, तनाव कम करती है, मस्तित को श्रदर्क रखती है, और बल नाकून दात अच्छाबूतम इस्तिती में रखने में मद़त करती है, आयोडीन की कमी से गर सबसे बढ़ा होता है तो यह उपसंसा यह चीटी का बिकल्पों दीए जन्तु में सरीर के अनपात में चीटी के सिर्फ सबसे बढ़ा होता हूं पर जन्तु के सरीर का अनपात है सिर्फ सरीर का अनपात है चीटी का साथ अनपाते 1, मानव का है 50 अनपाते 1, हांती का है 560 अनपाते 1, डॉल्फिन का है 1091, अब हम बात करते हैं एक सोदावा, दोवा कुष्चिन है, हवा में तेरती हुए स्वस्षनिय सूप्ष कड़ों का कार होता है, तो डियो संप 5 माईक्रोकॉन से कम, हवा में तेरती स्वस्ष निये सुच में कड़ों का आकर चाल से पांच माइक्रो कॉन से कम होता है जो कि स्वांस लेते समझ सीधे तौर का फैंपरों के अंदर चले जाते हैं 103 बाहर निमलकित में कौन सभी सुमलित नहीं है तो डियोप्सान अजूला मक्का ये गलत है नील हरित सहवाल धान में रायो वियम लेगी हूँ मिनी मिनी सारम है मतर में एजोटा वेक्टर गेंव में इसकी बैक्ष्या दिखते हैं मक्के में नाइट्रोजन इस तरीकर नटकारक अजूला नहीं है अजूला एक तरतीवी फरण है जो सहवाल में से मिलती जूलती है सामनता अजूला धान के खेत या उतले पानी में पाई जाती है अजुलवा की पंकुडियों में एना बीना नमक नील हरित काई के नाम का एक सूर्चम जीव होता है जो सूर के प्रकास में बहु मंदली है नत जन का योगी की करण करता है और जो हरे खात की तरह है फसल कुण्ट नत जन की पूर्थी करता है धान के खेतों में इसका इसकी ब्याख्या दिख लेते हैं लोग दर ठीक है पश्चमी घाट है कुमारी इस्थांत्रक खेती दचने पूर्वी राजस्थान बालतरे उप्तर पूर्वी भारत छों जों मत्पदेश वाचतिस गड़ में दहिया या डहिया कहते है इस्थांत्रक खेती गुप्टी पश्चमी घाट में कुमारी कहते हैं दच्छेंट पूर्वी राजस्थान बालतरे उत्तर पूर्वी भारत में जूम केसे कहते हैं जूम किरिसी ओमध विदेश चैतिस गड़ में डहिया या दहिया एक सो पांच बाय है निमर्कित में सही संब्लिक नहीं है तो सी उक्षन में इसमें त माफटन शेह दिवस 5 महिव को नहीं मनाया जाता है बाकी विस परया वरेन वरेन दिवस 5 जून को मनाया जाता है पिथी झिफधी डिवस 500 मrd को जोन दिवस 16 स्य। मर्गु मनाया जाते हैं एक सो चेवा कुष्चन है हरित ग्रह पे वाव से बाता बन में लेकित में कौन सा परीवात तुम हबता है तो वाई यह उप्शन से ही इसमें बाई मंडल में कारवन दाई ऑक्साइड का सांधिता बढ़ जाती है इसकी व्याक्षिया देख लेते हैं ग्रीन हाउस गेस हैं ग्रहे के बाता बन यह जलवाई में परीवरतन और अंतित्ता भूमंडली यह उसमी करण के लिए उत्तरदाई हो थी है इनमें सबसे जाने उत्तरजन कारवन डाई ऑक्साइड नाइट्रक ऑक्साइड मेथेन किलोरो फिलोर कारवन जलवास ओजन जाती है जो बातावाईन किताब विद्धी में साहिक होती है आंकलित किया जा गया है कि 400 ppm में करवन डाई ऑक्साइड का इस तर बातावाईन का तामन एक डिर्वी तक बढ़ा दीगा आये गुद्वारा है पिसंद मूले अंकल से बाहर कर दिया गया याद रखिए एक सुसाथ वाई ने में से किस पारिष्टितिकी तंत में खौद्धो का जैविक बदारत अधिकतम होता है तो भी उस्ट कटी बन दिये वर्सावन उस्ट कटी बन दिये वर्सावन एक ऐसा चित है जो भूमत रेका के दच्छन या उतर रिप लगवग दस डिगरी अक्छ जातियों की आधी संक्या इन बर्सा बनों में रहती है इन बनों में पौदों का जैविक पदार्थ धेकतम होता है एक सो आठवाई कुछन भारत सरकार ने बन सरक्षण अधिनियम किस वर्स अधिनियमित किया था तो भी उप सने उन्नीच स्वस्टी बारत सरकार ने बनों प्रवावी होने के पश्चात कोई भी बनों में केंदिय सरकार की अन्मती के बिना गैरवनिकी या किसी अधिनिकार के लिए उप्योग में नहीं लाई जा सकती तो यह उप्सन है प्राक्तिक निवास और बनस्पती के बिनास से इसकी ब्यक्ता देख लेते हैं जै विवित्ता से ताथ पर पित्वी पर पाये जाने बाले जीवों की विवित्ता से साधरना सब्दों में जै विवित्ता कर रहते हैं कि सीनिश्चित भोगली चित में पाये जाने बाले जीवों और बनस्पतियों की संख्या से तथा इसका समन्द पौदों के पिरकारों प्यारणियों और सूक्च जीमों से जैवी विट्था सब्द का प्रिवुग वाल्टर जी रोजेन द्वारां 1980 में किया गया जैवी विट्था को अधिक्तम सकुंकट प्राक्तिक निवास एवं बनस्पतियों के बिनास से जलबाई परिवर्तन बढ़ती प्राक्तिक संसादनों के अधाधन दोहन से विविन प्रजातियों के आप आवास नश्ट हो रहे हैं जिसके कारण बहुत सारी प्रजातियां या तो बिलब्त हो गई है या होने के कारा आरबन 110 वा कुश्चन है मतलब जीवास में जीवास में का अधिकारिक पिचलन दूसरा है तेल चालिट सोचालिट की संख्या विस्पोटन और अत्यदेग बनोनूलन एक दो चाल से यह तीन गलत सोर दधक में भित्ती यह गलत जीवास मेंदन का अधिकादिक पिचलन तेल चालिट सोचालिट की संख्या विस्पोटन अत्यदेग बनूहूलन आदि उप्युक्त बेकल्पों में सोर धदक में बिर्दी जलवाई परिवेतन का प्रमुक खारण नहीं है 111 बाए रानी लच्मी समुद्धी राष्टी पार की स्थापना हुई थी तो सी ओप्सन है 1996 इसकी ब्याक्या देखते हैं रानी लच्छिमी बाई रानी जहांसी समुद्धी राष्टी पार बंगाल की खाड़ी में इस्ते थे भारत के अंड़मान बार निकवात धीव इसका उर्गाटन सन 1996 में किया गया था है इसका पुल्चितपल 256.14 किलोमीटर 112 कुष्टन नहीं के इंधनों में कौन न्यूंतम पर आवे नहीं है पिदूसन उत्पन करेगा तो यह उप्सन हाइड्रोजन बत्मा समन में परंपरागत उर्जा स्रोतों के साथ हाइड्रोज करता है बेकल्पन दीए अनस अभी उर्जा स्रो थाइड्रोजन से कई गुनादिक पिदूसक उत्पन्न करते है एक सो तेरवा कुष्टन है नमिलकित में से कौन भारत में इस्थापित पिथम राष्टी उत्ध्यान पार्क है तो यह उप्सन है जिम कारवेट राष्टिय भारत में से इस्थापित पिथम राष्टी है उत्यान हैली पिर आष्टिय पार्क जिसे उनी सो च्कue इस्थापित किया गह stool किल्भ पार्क का नम बर्तमार में जिम कार्वेट नेसन पारेक है जो निर्टी फाफ्ट है यह सफो चौदबा कुष्चिन है अदुलेकेत में में से कौन जीब से जय बंडल तक जयविक संगठन का सही करम है तो छी ऑपसिन है जन संक्या समुदाय पारिष्थी की तन्त भूद्रसं जय में जय मंडल तक जयविक संगठन का सही करम मिस्पकार जन्संक्या समुदाय परिस्थिती के तंथ भूद्रस अभी 115 वाए अन्नि मिल्कित में कौन सा तंथ सही समलित नहीं है तो बी ऑप्शन सही है बी ऑप्शन नहीं क्लोरो क्लोरो कार्वन आटोम आयर से नहीं कर्वन डाइय ऑक्साइड थर्मल पावर इस्टेशन नाइट्र ऑफसाड जल्ल मगन धान के खिल से सल्फार डाइय ऑक्साइड निकलता है नाकि सी एपसी से इस तीन बेखल्प सही है कारण कथन है भारत में जलबाई पर इस वरतन से सामजे कितना अपड़ रहा है कथन और रहे हैं मौसम की चर्म दसा की बारा मत्ता एवं तीविता से कथन खादस रक्षा पर गंबीर पर वहाँ पड़िगा तो इसमें ए और दोनों सही है आर एकी सही भारत में जलबाई पर वहतन से सामजे कितनाव बढ़ रहा है और मौसम की चर्म दसा की बारा मरता एव दीब्दत एखाद स्रक्षा इपर गंबीर संकट है इस प्रेकार बेकल्पन दीए ये दोनों कथन सही है एक सो सत्रवा कुष्टन है सुची एक सुची दो को सुमलित करना है सुची तो दोग है जी कहना ठीक है बी ओप्सन है इस में दो तीन चार एक तो मतलब खेल का सामान मेरट में दियास लाई वरेली पीतल का सामान मुरादवार लखडी का नक्कासी सहरान फो इसके ब्याक्ट्राइब कि दिख लेते हैं खेल का सामान मेरट में दियास लाई धियास लाई ये पीतल का सामन मुरादवार लखडी का साहारान फो भाष्ट की अब देखते हैं अ ठार बाद सब के लिए सत्थ उसगे पहल है तो यह इस ने स्यवच्टर अश्रंकिंग नि सब्सक्राइब नवीन पापित्यक्ष कर नेटवर्ग से इसकी ब्याख्या देखते हैं कैन सरकार ने केंदी उतपाद एवं सीमा सुल्क बोर्ड की बाइस सो चपन करोड रोपे की सूचना प्रुद्ध की परियोजना सक्षम को मंजूरी दी है जिसके तहित केंदी उतपाद सीमा सुल्क बोड को पिस्ताविद नए जी एश्टी पढ़ा ली के नेटवर्ग के साथ एक ही करेत किया जाएगा सब्सक्राइद की नए अप ठीक्ष का नेटवर्ग पढ़ा ली एक ही करण स्डीवीची की जी एश्टी पढ़ा ली तताहां जी एस्टीयन में कोई दोरा ब्युक्त पूंजी से भीड़े बित पोसक के मातम से पोसन के मातम से इसकी ब्याक्य देखने कंपनी सांजेदारी या आस्थाई संगटन के रूप में सुरू किये गए उद्दम या नए व्युसाय को स्टायर टप कंपनी का स्टायर टप कहते हैं जो एक दो हिराने योग औ ब्युक्त पूंजी से भीड़ बित पोसन के मातम से पूरा किया जाता है था उप्युक्त सही बिकल्प साहिं एक सो एकाईस है निमलिकत में किसके द्वाना जनवई 2017 में सेज इंडिया मोबाईल एप सुरू किया है तो इसमें सी ओसन है वर्ड जेवम उद्व मंत्रा ना इन्डिया मोबाईल एप की थी अबाईस बाईस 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 देशन द्वारा कौन सा बेंग चीन में अरस्थाविक किया गया तो शी ओसन है निव डवलमेंट बैंक दुनिया की वर्तिय अरस्था वाले विक्स देश ब्राजिल रूस भारत चीन अप दचना परिटाने स उचिस से पहले इसे पहले विक्सबैंक की नाम से जाना जाना रहे है एक सोठी वार सरकाद रूस भारत की गही सा देश दरस प्राजिंग ने किशना परीपत, मरूस्थल परीपत, बौध परीपत, महमाल परीपत, तटिय परीपत, जनपजातिय परीपत, बनजीब परीपत, ग्रामीड परीपत, आध्यात्मिक परीपत, रामाइड परीपत, बिरासत परीपत, इको परीपत, इन परीपतों में सोफी परीपत सामल लही हैं 126 ये हैं एक डोजा वह सक्त्रा से प्रवाबी उत्तरपिदेस में आखोशल सहमे कों की नियुनुतम मल्दूरी निस्चत की गई तो भी ऑफचानन है सहरी छेत्रों के सत्र पितीसित कुटों के नेसलनल फैमली हेल्थ सरवित्तीन के अनुसार भारत में सहरी छेत्रों के स्वाश देख़ार का मुख सरोच कित्था का नजीचेत्थ है अंगला 126 वा उर्जा गंगा परियोजना के लिए निमले कित्में से कौन से कथन सही है तो इसमें भी ओप्शन सही है एक और दू यह फाइप लाइन परियोजना है इसे ऑक्टूबर 2016 में प्यारम किया गया था यह है इरान से भारत तक फैली है यह गलत है तीसरा एक और दू से इसकी ब्याख्या दिखेंगा परियोजना परियोजना है जिसका लक्ष देश के पूर्वी भाग के निवासियों को पाई पाइप नेचुरल गैस पी एनजी और बाहनों के में भारतिये प्रधानमंत्री ने वराणड़सी में इस नेव डाली इसकी उजना है पूर्वी भारत के पांच राज उत्तरप विहार उत्तरपदेश विहार के अच्छ मंगाल यहारखन डूरी साथ सामिल है कि एकसो सत्ताइस है नेमलिकत में से सही संब्लित नहीं है तो इसमें डी ऑप्सन है स्वक्ष भारत सुद्ध पेजल से संब्लित नहीं है उदा है यूडी यवाई विद्धुल वित्रण करने वाली कंपनियों का वित्त पोशन से संब्लित है है एच आर आई डी एवाई दिरास्त बाली सहरों का संरक्षण एवां पुनल जीवन अमरत्यु एम आर यूटी सहरों में मूल भूत सररचना है सुद्धार अंगला है इसकी व्याक्ष भारत में संब्लित गलियों सडकों ततना आधोर सररचना को साब सुद्रा बनान करना है ना कि सुद्ध पेजल व कि अधार अंग मरड़ उनैस्कों के तट्वाधन में सामाजी कि विविकास पर पित्थम विस्त सेखर सम्मेलन कहां पर आएजित किया गया तो डी आप्सोंगं को पैंड है सामाजी विकास पर पित्वंद्ध थेखर सम्मेलन मार्ज 1995 में कोपीण हेजित में नेक condition schreiben नेमलेकत में कौन सा देश फीफा फान्डर चानफेडेटरेशन कब 2017 के विजई इदीश था तो भी अप्शन है जर्मनी फीपा कंफेडेश्टरेशन कब 2017 के फाइनल में जर्मनी ने चीली को एक गिलो से हराकर एक ताब जीता जर्मनी ने एक ताब पहली बार जीता एक सो तीस वाय जी ट्वैंटी सिखर सम्मेलनों के संब्द में ने में लिखें तो इसमें भी आप्शन सही है एक और तीन बारवा जी ट्वैंटी सिखर सम्मेलन जर्मरी में संपन हुआ था ये सही है तेरवा जी से जी ट्वैंटी सिखर सम्मेलन चीन में संपन होगा एक गलत है चीट ट्वैंटी सिखर सम्मेलन जर्मनी में हुआ इसका तेरवा सिखर सम्मेलन में 2018 में 2018 में 2014 सिखर सम्मेलन 2019 जापान में होगा एक सो एकत्तीस भाय महिला एक दिवसी अंतराष्टिय क्रिक्ट में मैंताली राज की पिधरसन के संब्द मेंने मिलिकित कत्रों में प्रविचार की लिए तो इसमें ए उप्शन सही है सबसे पहले छेजार सेदिक रन बनाने का सियर उन्हें जाता है उन्होंने अपने मैच में सतक बनाया लगाता शाद अर्थ सतक बनाने का रिकॉर्ड भी उनके नाम है एक दो तीन सही है चौत्रा गलत है सरवादिक सतर बनाने का विस रिकॉर्ड उनके नाम है यह गलत है व्याक्या दिखिए लिए भारती महिला करके टीम की कफ्तान मैताली राज ने 12 जुलाई 2017 को गंडे मैक्चों में सरवादिक रन बनाने का विस रित्तिमान बनाने के साथ ही इस पहरूप में 6,000 रन पूरे करने वाली विस की पहली महिला क्रिकेटर बन गई मैताली ने यह कारणामा ICC महिला विस कप्त में आश्टिलिया के रोध खेल दे हुए किया है मैताली ने अपने पितम मैच में सतक लगाया था लगाता है साथ अर्थ सतक लगाने का रिकॉर्ड उनके नाम है 17 में मालावार्श 9 से निक अभ्यास में भाग लिया था तो यह उप्सन सही है जापान 10 से 17 जुलाई 2017 तक है नहासागर में भारत अमेरिका जापान की 9 से नाओं का मालावार अभ्यास संपन किया गया इस अभ्यास में भारत का सबसे बड़ा यूद्पूत आई एनस विक् सूचकान के में भारत का इसकोन सा इस्तान रहा है तो 161 संताओं देश को से अतविकास लग्द सूचकान के में भारत को 166 इस्तान मिला है अब बात करते हैं 134 कुश्टन देश के पितम सोर उज्या प्रिप्र लगी डेमु ट्रेंड को 14 जुलाई 2017 को लौंच किया गया था सब दर जंग रेलवे स्टेशन पर विसकी पहली सॉलर एनर्जी डेम डेजल एलेक्टिक मल्टी उनिट ट्रेंड चलाने का गोरा भारती रेलवे को मिलाए रेलवे मंत्री सुलर प्रिवू ने 14 जुलाई 2017 को विस पहली सॉलर एनर्जी की ट्रेंड को हरी जंडी दिखाई एक ट्रेंड दिल्ली के सराय रोहिला से गुरूगराम के थारूख नगर तक चलेगी इस ट्रेंड की लाजचिंट सफ़दर जंग रेलवे स्टेशन से की गई बस 2017 में केलिपोनिया उनिवर्शिटी में प्रोफेसर ये वंभार्तिय विग्यानेक्स्क्री निवास कुल करणी को खागोल सास्त के छेत में युगदान के लिए 19 मई 2017 को फिदिष्ट डैन डेविड प्रोसा दिया गया एक तुछटी से इस नहीं में इस किस राज जमें जापानी इंशे फ्लाइटिस नुसंधान के इंद स्थापित किया जाने है वाला है तो भी अपसन है और उत्तर प्देश के गॉरप्पूर में हुए वी यार वी एस्पताल हाथसे के बाद के इंद सरकार ने 24 इस लंबित जापानी इंश से फ्लाइट इस अनुसंधान के इंद स्थापित करने का फिस्ताव को पास कर दिया है यह अनुसंधान के इसके गॉरप्पूर जिले में स्थापित किया जाएगा 137 भारत के सबसे बड़ा माने जाना वाला बेस्वी कोसल पार्क की आधार सिला जुलाई 2017 में रखी गई भारत के सबसे बड़ी वेस्वी पार्क की आधार सिलाग 3 जुलाई 2017 को भारती प्धानमंती नाय मोदी ने भोपाल की विभंदन अकादमी में रखी यह पार्क 377 एकड़ में 650 क्रोड की लागाज से बने गई एक सोड़ी से जून 2017 में मानुस इंसादन विकास मंत्राले द के कस्तूरी रंगन को राष्किय सिच्छानीती के फाइनल रोप रेखा कि निर्माड यह तो गटेट नौस अजसी सम्धी का अध्यक्स बनाया था लंबा सेथू लुहित नदी के पार कता है जो ब्रह्म पुत्त नदी की एक मुख उपन दी है इसका एक चोड़ अध्यक्स के डोला कस्वे और मैं और दूसरा चोड़ असम के तिन सुपिया जिले के साधिया कस्वे में है इससे अध्यक्स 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 के वीच आ सब्सक्राइब हाई चलेगी जिसका कराया सतावधी चैन से 20 पितीशत जना होगा मांसून के समय ये ठ्रेंड पूरे सकताय में मत तीम बार ही चलेगी 141 संगाई सहयों संगठन का सिखर सम्मिल गन जिसमें भारत को पूर्ण सदस के रूम में सामिल किया गया संबन हुए तो यह उसने अस्तान नौ जून 2017 को संगाई सहयों संगठन की बेटक कजाकिस्तान के अस्ताना में आई जित्वी जिसमें भारत एवा पाकिस्तान को इस संगठन लुपूर का लिक सदस बनाएगा इसके साथ ही चीन के प्रूबत बाले सीओ की सिदस अंख्या बढ़कर आठ हुई है एस सीओ की ए आठ सदस है रूज चीन कजाकिस्तान करगिस्तान तजाकिस्तान बहुच्जिबेकिस्तान भारत और पाकिस्तान यह एस सीओ का पहला विचस्तार है 141 से नौबे विक्स सिखर सम्मिलन का मेज़बान देश है तो चीन से 122 कि छार्टाम बूंजाष्य के नौँबे सिक्र सम्मेलन की बेटक चीन, चियामन सेहर में आईजित भी, विक्स ख़समेलन में सामिल होने वाले देश ब्राजिन, रूज चीन, भारत धिर्चिन अफिक्या, दसबाव भिक्स सिक्र सम्मेलन धिर्चिन अफिक्या के जोहां सब्सक्राइब किया गया 143 से सहरी विकास मंतलाले द्वारा मई 2017 में जारी किये गए सूची के अनुसाइब निकित में किस सहर को असरवादिक गंदा सहर का दल जदिया गया दुस्ती ओप्सन है गॉंडा सहरों में साफ सफाई की विवस्ता को लेकर करवाए गए कि इन सरकार की सवच्चता सरवेक्चन 2017 गया नतीजे चार में 2017 गुप जारी किये गए इस तरवेक्चन में इन दोर मद्विक्षण सबसे सबसे सवच्चता था गॉंडा उत्तरपिदे लिकत में किसे 2010 सुदोगि संवान श्मानित की अगया तो भी आपसंन है महा वाले सुथ सपिसे द्वानियास के लिए बर्स 2000 सुदोगि समस्ती समान से समानध या जब्स 2017 सरवस्ति सम्मान गुजराति कभी सीतांसूई अश्चन नंपोदीया गया on 및 145 समुल संगे 20 जन खेया दिवास 2017 की विष्एभस्तु है विष्एभस्ट्टन खेयादे उनियूड के घन खेयादे याज़कु ना कअने इसको चालीज है यूने शंश्टी नेवर्ड डव्लमेंट सॉल्यूशन नेट्वर्ग द्वारा 2017 में फिकासित 20% रेपोर्ट के अनुसार निम्लिकित में से कौन सा देश विसमें सर्वांग ग्रूप से सर्वादिक पिसन है तो दी आप्शन नौर्वेग यून शंश्टी नेवर्ड डव्लमेंट सॉल्यूशन नेट्वर्ग द्वारा 2017 में फिकासित 20% रेपोर्ट में एक सुपच्पन देश सामल है नौर्वे पहले पर है डैनमा एक दूसरे पर आइसलेंड तीसरे पर है उस सबसे अधिक दुखी देश है एक सुपच्पन भा पर दूसरेंड पर दूसरेंड पर चर्चा की गए एक लिए उपन बेर्मिंटन फूरो सेकल का किताब इतने वाला पित्वंभारति एक पोन है तो आइसा करने वाली पित्वंभारति एक सोनन चास्वाइं किसी राजसरकार ने राजसरकार की अगदियों को प्यद्रशत करने के लिए वेव अधारित मंच पिती बिम मार्च 2017 में शुरू किया तो करनाटक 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 राजसरकार के मुखम मंत्री सिध्धर मेयर ने श्यमाट जो जैसात्रा गुराजी की जनता को सरकार की अप्लग्दियों को दर्साने के लिए पिते बिम में नामक बेव वेव प्लेटफॉम लॉंच किया यह अंड़क एवां अंग्री जी भासा म संद्ध करना शानस्थान है शहर है इसमें फी ओप्षन सजी है इसा है अलगे अधिया इस पर लेदें बन अनुसंधान संस्थान है देहरादून में भारति चारा ग्राइव चारा नुसंधान ज्यासी में केंद्रिय श्रस्क छेट अनुसंधान संस्थान जोद्पुर में भारतिय तिर्शी अनुसंधान संस्थान नहीं दिल नहीं तो यह हिते हैं हमारा UPPC यह 2017 का पेपर अन्य लेक्चर वेखा क्रिमियम 2018 की प्याग्मिक प्रिक्षा का पेपर उसे सॉल्व करेंगे ठीज